हाय एवरीवन, कैसे हो आप सभी लोग? I hope आप लोग अच्छे होंगे। मैं हूं राहुल जायसवाल एंड स्वागत करता हूं आप सभी का एक बार फिर हमारे यूट्यूब चैनल jr juniors में। तो बच्चों यार कैसे हो आप सभी लोग? I hope आप सभी लोग अच्छे होंगे, आपके पेरेंट्स भी अच्छे होंगे और अच्छी तरीके से पढ़ाई वढ़ाई कर रहे होंगे यार आप लोग, ठीक है। देखो जैसा कि आप जानते हैं कि हमने एक नया चैनल लॉन्च किया है जिसका नाम है jr juniors, जो आप इस वक्त देख रहे हो। वैसे हमारा जो सबसे मेन चैनल है जिसका नाम है jrtutorials, जो कि यूट्यूब पे आप सर्च करोगे तो लगभग 9 लाख से ज्यादा सब्सक्राइबर वाला चैनल है, जिसमें हम छठवीं से लेकर बारहवीं तक के बच्चों को वहां पे पढ़ाते हैं। सभी बड़े बच्चे वहां पे पढ़ते हैं। लेकिन यार आप लोग स्पेशल हो, आप लोग जूनियर्स हो, तो jr juniors आप ही लोग के लिए बनाया गया है, जिसमें फर्स्ट से लेकर फिफ्थ स्टैंडर्ड तक के बच्चों को हम पढ़ाएंगे इस चैनल पे। अलग अलग टीचर्स रहेंगे, बहुत सारे बच्चों के साथ पढ़ेंगे, मजा आएगा पढ़ने में। तो यार देखो ये ऑफिशियल पहला वीडियो है, ये पहला ऑफिशियल वीडियो है जिसमें हम आपको पढ़ा रहे होंगे और पांचवी के बच्चों के लिए ये वीडियो बन रहा है, तो ये वीडियो आप ध्यान से देखना। तो पांचवी के बच्चे अगर आप हो तो डेफिनेटली आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि आज हम लोग पांचवी के लिए जो मैथ सब्जेक्ट होता है दोस्तों, आप जानते हो मैथमेटिक्स सब्जेक्ट, तो मैथमेटिक्स सब्जेक्ट का जो चैप्टर नंबर 8 है, आप अपने बुक में देखोगे तो आठवां जो लेसन है, आठवां जो चैप्टर है जिसका नाम है दोस्तों मल्टीपल्स एंड फैक्टर्स, तो ये क्या होता है इसके बारे में हम लोग पढ़ेंगे और ये पूरा चैप्टर पढ़ाएंगे धीरे धीरे। आज पहला लेक्चर है, ऐसे इसके बहुत सारे लेक्चर्स बनेंगे। आज पहला लेक्चर है, फिर कल को दूसरा लेक्चर आएगा, तीसरा लेक्चर आएगा, ऐसे 2 से 3 वीडियो के अंदर, 2 से 3 लेक्चर्स के अंदर हम लोग इस चैप्टर को कंप्लीट कर देंगे। तो आज हम पढ़ने वाले हैं, सबसे पहले पढ़ेंगे हम लोग फैक्टर्स के बारे में, क्या होता है फैक्टर्स, और इसी को हम लोग एग्जैक्टली डिविजिबल नंबर्स भी कहते हैं। तो ये सब क्या होता है ये सब देखेंगे, लेकिन इसके पहले आपसे एक छोटी सी विनती है, रिक्वेस्ट है, अगर आप पेरेंट्स हो, अगर आप देख रहे हो वीडियो, क्योंकि यार देखो मैं हमेशा से पेरेंट्स को भी बोलता हूं कि आप लोग के लिए ये सही मौका है हमारे चैनल से जुड़ने का, क्योंकि बहुत सारे पेरेंट्स आप में से ऐसे होंगे जिनके ऊपर रिस्पॉन्सिबिलिटीज होंगी और वो जॉब भी करते होंगे, और साथ ही में आपको जो फर्स्ट से लेकर पांचवी तक के अगर आपके कोई छोटे बच्चे हैं उनको पढ़ाना भी पड़ता होगा। तो अभी आपको कोई टेंशन लेने की जरूरत नहीं है, क्योंकि आपका जो बच्चों को पढ़ाने का टेंशन है ना वो हम पे आप छोड़ दो, jr juniors पे छोड़ दो, क्योंकि मैं राहुल सर इस चीज के लिए ऑब्वियसली टेंशन ले रहे हैं और आपका टेंशन मेरे पे आप ट्रांसफर कर सकते हो। तो मैं बच्चों को पढ़ाऊंगा, बस आपको कुछ नहीं, आपका स्मार्टफोन, आपके घर में पीसी होगा, लैपटॉप होगा, जो भी होगा, उस पर ये चैनल jr juniors को लगा के छोड़ दो। इंटरनेट कनेक्शन होना चाहिए, बच्चे लोग वीडियो देखेंगे और पढ़ाई करते रहेंगे, ठीक है। तो पेरेंट्स लोग, आप लोग से भी रिक्वेस्ट है कि आप भी अपने दोस्तों तक शेयर करें, अपने बाकी जो रिलेटिव्स हैं उन तक शेयर करें वीडियो को, सो that जो पहली से पांचवी तक के, पहली बार ऐसा हो रहा है कि कोई इतना सोच रहा है छोटे बच्चों के बारे में, यूजुअली लोग सोचते नहीं है, लेकिन मैंने छठवीं से बारहवीं के बारे में भी सोचा और यहाँ पे आप पहली से पांचवी के बारे में भी सोच रहा हो, तो डेफिनेटली आप लोग इस चीज में सपोर्ट कर सकते हो। और बाकी बच्चों जो मेरे से, जो जेआर ट्यूटोरियल से जो आए होंगे, 6 से लेकर 10 तक के, 11 ट्वेल्थ के बच्चे आए होंगे, अगर ये वीडियो देख रहे होंगे ना, तो आप लोग से भी रिक्वेस्ट है, आपके अगर छोटे भाई बहन होंगे जो पांचवी, चौथी, तीसरी, तो दूसरी में होंगे ना, उन तक ये वीडियो दिखाओ यार, उनको शेयर करो, ताकि यार वो लोग भी तो पढ़ाई करें, उनको भी तो काबिल बनना है ना बड़े होके।
अभी से नॉलेज इकट्ठा करना है ना, बड़े बड़े बेसिक्स कॉन्सेप्ट को समझने, तो उन तक शेयर करना, उनको वीडियो देखने जल्दी जल्दी से बोलना, ठीक है। चलिए ये चैप्टर की शुरुआत करेंगे। तो आज हम पढ़ेंगे Factors। तो देखो Factors होता क्या है। <clears throat> देखो Factors क्या होता है, इसी को हम लोग बोलते हैं एग्जैक्टली डिविजिबल बाय नंबर्स। अब ये होता क्या है, समझ लो कि कोई भी एक नंबर है, कोई भी एक नंबर है, लेट्स सपोज 20, ये एक नंबर है। अब Factors का मतलब क्या होता है, इन शॉर्ट अगर आपको याद रखना है कि कोई भी नंबर किसके किसके टेबल में आता है। जैसे कि अगर आप पांचवी के बच्चे हो तो मैं आपको एक चीज बताना चाहूंगा कि आप एटलीस्ट टू से लेके टू से लेके ना एटलीस्ट पंद्रह तक के टेबल लर्न कर लेना। और अगर आप टू से लेके ट्वेंटी तक याद कर लेते हो ना, तो ये तो बहुत बड़ा अचीवमेंट है आपके लिए। मैं हमेशा से जब मैं ऑफलाइन क्लासेस में भी पढ़ाता था तो मैं बच्चों को बोलता था, जो छोटे बच्चे होते थे उनको मैं बोलता था एटलीस्ट आप पंद्रह तक के टेबल याद रखो। पांचवी का बच्चा की मैं बात कर रहा हूं, मैं दूसरी तीसरी की बात नहीं कर रहा हूं। अगर कोई पांचवी में बच्चा है और उसको पंद्रह तक टेबल आता है, दो से लेकर पंद्रह तक ना, तो समझ लेना कि आप बहुत स्ट्रांग हो गए मैथ्स में, क्योंकि अगर आपको टेबल आ गया तो मैथ्स में ऑटोमेटिकली आप स्ट्रांग बन जाओगे। लेकिन अगर आप टू से लेकर ट्वेंटी तक के टेबल याद करते हो, टू का टेबल, थ्री का table, four five six seven eight nine ten eleven twelve thirteen fourteen fifteen, ये सभी टेबल्स आप लर्न कर लेते हो, एकदम बाय हार्ट करके रखोगे तो ये सभी मैथमेटिक्स आपको इजी लगेंगे। अगर आपको टेबल आता है तो ये सॉल्व करने भी आएगा। अब जैसा मैंने बोला Factors क्या होता है, Factors, Factors मतलब कि कोई भी नंबर किसके किसके टेबल में आता है। जैसे कि हमने लिखा हुआ है ट्वेंटी, तो ट्वेंटी किसके किसके टेबल में आएगा, देखो ध्यान से, ट्वेंटी जो है किसके किसके टेबल में आएगा, तो ट्वेंटी जो है वन के टेबल में भी आता है, वन के टेबल में ट्वेंटी आता है, वन ट्वेंटी जा ट्वेंटी, ठीक है। ट्वेंटी जो है वो टू के टेबल में आता है, टू टेन जा ट्वेंटी होता है। ट्वेंटी थ्री के टेबल में आता है क्या, देखो थ्री वन जा थ्री, थ्री टू जा सिक्स, थ्री थ्री जा नाइन, थ्री फोर जा ट्वेल्व, थ्री फाइव जा सिक्सटीन, थ्री सेवन जार थ्री सेवन जा twenty one, three six जा एटीन, थ्री सेवन जा ट्वेंटी वन। देखो ट्वेंटी वन आता है, ट्वेंटी नहीं आता, तो थ्री का टेबल नहीं आएगा तो थ्री नहीं लिखेंगे। फोर के टेबल में ट्वेंटी आता है क्या, देखो फोर वन जा फोर, फोर टू जार एट, फोर थ्री जार ट्वेल्व, फोर फोर जार सिक्सटीन, फोर फाइव जार ट्वेंटी, तो फोर के टेबल में जाता है। फिर फाइव के टेबल में भी जाता है, फाइव फोर जार ट्वेंटी, फाइव फाइव के टेबल में जाता है। सिक्स के टेबल में जाता है क्या ट्वेंटी, नहीं। सेवन के टेबल में ट्वेंटी नहीं आता, एट टेबल। तो आपके ऐसा बस माइंड में आपको अगर टेबल याद है ना, सबके टेबल याद है, तो आपको पता चल जाएगा कि ना तो सिक्स के आएगा, ना तो सेवन के, ना एट के, ना नाइन के, टेन के टेबल में आएगा, टेन टू जार ट्वेंटी, टेन के टेबल में भी आएगा, टेन टू जार ट्वेंटी, टेन के टेबल में ट्वेंटी आता है क्या, यस आता है, तो टेन टू जार ट्वेंटी, टेन के टेबल में आ गया। इलेवन के टेबल में ट्वेंटी आता है क्या, नहीं। ट्वेल्व, थर्टीन, फोर्टीन, फिफ्टीन, सिक्सटीन, सेवनटीन, eighteen, nineteen, किसी के टेबल में नहीं आएगा। अब लास्ट में खुद के टेबल में आएगा ट्वेंटी, ट्वेंटी वन जार ट्वेंटी, तो खुद के टेबल में आ गया। तो ये जो आपने नंबर्स लिखे ना, ये वन टू फोर फाइव टेन ट्वेंटी, यही होते हैं Factors। किसके Factors होते हैं, ट्वेंटी के। तो आपको क्वेश्चंस कैसा पूछेगा, आपको एक नंबर दिया जाएगा एग्जाम में ना, आपको एक नंबर दिया रहेगा और आपको बोला रहेगा कि ये जो नंबर है इसके Factors निकालो, ये जो नंबर है इसके Factors निकालो। तो कैसे निकालोगे, जो भी नंबर है उसको बस सोचो कि वो किसके किसके टेबल में आता है, जो जो टेबल के, जो जो नंबर के वो टेबल में आ रहा होगा वो नंबर्स लिखते जाओ और वही आपका Factors हो जाएगा, वही आपका आंसर हो जाएगा। करेक्ट है, क्लियर है, कितना सिंपल था, है कि नहीं? चलो अब सीधा प्रॉब्लम सेट कराता हूं, एग्जांपल सॉल्व करवाता हूं। चलो समझ में आ गया, चलिए आ जाते हैं फटाफट से। तो सबसे पहले प्रॉब्लम सेट थर्टी टू, जो आपके इस चैप्टर का सबसे पहला प्रॉब्लम सेट है इस लेसन का, factors and multiples, multiples and factors, जो भी है इस चैप्टर का नाम। इसका पहला क्वेश्चन, क्वेश्चन देखो क्या बोल रहा है, write the factors of the following. ये जो दिया है इसके फैक्टर्स आपको निकालना है। तो सबसे पहले कैसे निकालोगे, एट दिया हुआ है, एट किसके किसके टेबल में आएगा, वन के तो टेबल में आते ही है। देखो वन और जो खुद का नंबर है वो उसके टेबल में तो आना ही आना है, वो तो लिखोगे ही आप, तो वन के टेबल में आएगा। टू फोर सा एट होता है, टू के टेबल में आएगा। थ्री के टेबल में आएगा क्या, नहीं, थ्री के टेबल में एट नहीं आता है। फोर के टेबल में एट आता है, फोर टू सा एट। फाइव के टेबल में नहीं आएगा, सिक्स में नहीं आएगा, सेवन में नहीं आएगा, खुद के टेबल में आ जाएगा एट, खत्म। तो आ गया ये फैक्टर्स है, तो एट के फैक्टर्स आ गए ये वन टू फोर एट। समझ में आ गया, एग्जैक्टली डिविजिबल है ना वन टू फोर एट, ठीक है। तो हम लोग लिख सकते हैं क्या, eight is exactly divisible by one comma two comma four comma eight, ऐसा आपको लिख देना है। आपने जो फैक्टर्स निकाला ना उसी को कैसा लिखोगे कि ये जो नंबर है एट, जो क्वेश्चन पूछा था eight is exactly divisible by one two four eight, ऐसा लिख देना है। सेम इसको फाइव देखो, फाइव किसके टेबल में आएगा, वन के टेबल में आएगा, टू के टेबल में आएगा क्या, थ्री के टेबल में नहीं आएगा, फोर के टेबल में नहीं आएगा, फाइव के टेबल में आ जाएगा, खुद के टेबल में। तो हम लोग क्या लिखेंगे कि ये जो नंबर है five is exactly divisible by क्या है वन कॉमा फाइव, खत्म। तीसरा फोर्टीन, वन के टेबल में आता है, टू के टेबल में फोर्टीन आता है, टू सेवन फोर्टीन, थ्री के टेबल में फोर्टीन नहीं आता है, फोर के टेबल में फोर्टीन नहीं आता है, फाइव में भी नहीं आता, सिक्स में भी नहीं आता, सेवन में आता है, सेवन टू जा फोर्टीन, उसके बाद एट नाइन टेन इलेवन किसी में नहीं आता, ट्वेल्व में नहीं आता, थर्टीन में नहीं आता, खुद के टेबल में आएगा फोर्टीन। तो हम लोग क्या लिखेंगे कि ये जो फोर्टीन नंबर है is exactly divisible by, exactly divisible by one comma two comma seven comma fourteen आ गया। कितना सिंपल है, है कि नहीं बच्चे लोग? तो देखो यार आप लोग ना ऐसा अगर इस तरीके से पढ़ोगे ना बहुत ज्यादा इजी लगेगा, बहुत सिंपल होता है, बस आपको पढ़ना होता है और कुछ नहीं, याद रखना होता है। कॉन्सेप्ट समझ में आ गया तो आपको समझ में आ गया। आप में से कई सारे लोग अगर पेरेंट्स होंगे तो आपने देखा होगा कितना इजी तरीके से हम बच्चों को यहाँ पे पढ़ा रहे हैं। आप हम पे पूरा भरोसा कर सकते हो, जितने भी पेरेंट्स है ना यार, आप लोग अगर मुझे नहीं जानते होंगे शायद से, तो यार सिक्स से लेकर ट्वेल्थ तक के हम वीडियोस डालते हैं jrtutorials पे, आप सर्च करो खाली jr tutorials, मेरा चैनल है, मैंने उसको बनाया है लगभग दो साल तीन साल पहले जब बच्चे लॉकडाउन की स्थिति में थे। आपके अगर कोई बड़े बच्चे हैं जो दसवीं तक ग्यारहवीं तक के हैं, उनको मेरे बारे में पूछना, वो बताएंगे। मेरे पे आप बिल्कुल ट्रस्ट कर सकते हो, अच्छी तरीके से हम पढ़ाते हैं, पूरे बच्चों का ख्याल रखते हैं और पूरा मैंने अपना सब कुछ छोड़ के आपके लिए, आपके बच्चों के लिए पूरा समर्पित किया है, क्योंकि यार कहीं ना कहीं मेरा जो मकसद है लाइफ में बच्चों को आगे बढ़ाना, एक सही दिशा देना, गाइडेंस देना, एक बड़े भाई होने के नाते वो मैं करूंगा। डेफिनेटली इस काम में हम आगे बढ़ेंगे और पूरे देश का, महाराष्ट्र नहीं पूरे देश का नाम आगे लेके जाएंगे, ठीक है। तो आप लोग भी सपोर्ट करना इस चीज में। चलिए आगे बढ़ते हैं, तीन क्वेश्चन हमने पढ़ लिया, अब देखेंगे और भी छह क्वेश्चन है फटाफट से। टेन के टेबल, टेन नंबर किसके किसके टेबल में आएगा, वन के टेबल में आएगा, टू के टेबल में आएगा, फाइव के टेबल में आएगा और टेन के टेबल में आएगा। फिर आप नीचे यहाँ पे, यहाँ पे क्या लिखोगे कि ten is exactly divisible by ये।
उसके बाद सेवन किसके टेबल में जाएगा? वन के टेबल में जाएगा और खुद के टेबल में, सेवन के टेबल में, और किसी के टेबल में नहीं जाएगा। ट्वेंटी टू किसके किसके टेबल में जाएगा? वन के जाएगा, टू में जाएगा ना, टू इलेवन ट्वेंटी टू, फिर थ्री में जाता है क्या? नहीं। फोर में जाएगा क्या? नहीं। फाइव में जाएगा क्या? नहीं। सिक्स नहीं, सेवन नहीं, एट नहीं, टेन, इलेवन, इलेवन के टेबल में जाएगा। देखो इलेवन टू जा ट्वेंटी टू होता है, उसके बाद डायरेक्ट ट्वेंटी टू के टेबल में जाएगा। तो ये आ गया उसके Factors, ठीक है। ट्वेंटी फाइव किसके किसके टेबल में जाता है? वन के टेबल में जाएगा, टू के टेबल में ट्वेंटी फाइव आता ही नहीं है, थ्री में नहीं आता है, फोर में नहीं आता है, लेकिन फाइव फाइव ट्वेंटी फाइव होता है, फाइव के टेबल में जाता है। फिर सिक्स सेवन एट नाइन टेन किसी में नहीं जाएगा, डायरेक्ट जाएगा ट्वेंटी फाइव के टेबल में, खत्म। ये उसके Factors हो गए, करेक्ट है कि नहीं? एकदम इजी है ना। थर्टी टू वन के टेबल में जाएगा, टू के टेबल में जाएगा, ठीक है, थ्री में नहीं जाएगा, फोर में जाएगा, फोर एट थर्टी टू होता है, ठीक है, फोर एट थर्टी टू होता है ना, फोर के टेबल में जाएगा, फाइव नहीं, सिक्स नहीं, सेवन एट, एट के टेबल में जाता है, एट फोर थर्टी टू, नाइन के टेबल में नहीं, टेन इलेवन ट्वेल्व थर्टीन नहीं जाएगा, फोर्टीन में नहीं जाएगा, फिफ्टीन सिक्सटीन, सिक्सटीन में जाएगा, सिक्सटीन टू थर्टी टू होता है, सिक्सटीन का टेबल जिसको आता होगा, सिक्सटीन टू थर्टी टू, सिक्सटीन के टेबल में आ रहा है ना, और किसके किसके टेबल में आता है देखो, सिक्सटीन में जाएगा, सेवनटीन एटीन नाइनटीन ट्वेंटी किसी में नहीं जाएगा, सीधा जाएगा खुद के टेबल में, थर्टी टू के टेबल में जाएगा। समझ में आ गया कितना सिंपल। लास्ट थर्टी थ्री वन के टेबल में जाएगा, थर्टी थ्री मतलब थ्री के टेबल में जाएगा, उसके बाद फाइव फोर फाइव सिक्स सेवन एट नाइन टेन किसी में नहीं जाएगा, इलेवन में जाएगा, इलेवन थ्री थर्टी थ्री और डायरेक्ट खुद के टेबल में जाएगा थर्टी थ्री। समझ में आ गया, सिंपल है ना। तो इस तरीके से हमने सॉल्व कर दिया। देखो प्रॉब्लम सेट नंबर थर्टी टू, क्या नाम था इसका प्रॉब्लम सेट का? प्रॉब्लम सेट नंबर थर्टी टू, ये हमने कितना आसानी से सॉल्व कर दिया, जितने भी क्वेश्चंस थे ये हमने सॉल्व कर दिया। बस ये जैसे मैंने लिखा ना यहाँ पे कि ये जो नंबर है फाइव is exactly divisible by one और फाइव, वैसे आपको यहाँ पे लिखना है कि ten is exactly divisible by one two five ten, यहाँ पे seven is exactly divisible by one और सेवन। इस प्रकार से आपको बस नीचे लिख देना है, मैंने जगह छोड़ के रखा है, आप लोग अपने नोटबुक में लिख देना, ठीक है। तो चलो इसी के साथ आज का वीडियो हम लोग स्टॉप करते हैं। यह था हमारा पहला वीडियो जिसमें हमने आपको फिफ्थ स्टैंडर्ड के बच्चों को मैथ सब्जेक्ट का problem set number thirty two of the chapter multiple and factors का पढ़ा दिया है। उम्मीद करता हूं बहुत अच्छे तरीके से समझ में आ गया होगा। तो आज के लिए इतना ही। ये वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट फटाफट से करना, वीडियो पसंद आया अच्छा लगा तो प्लीज वीडियो को लाइक कर देना, दोस्तों के साथ जितना हो सके शेयर कर देना। फर्स्ट टाइम आए हो चैनल पे, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है यार तो फटाफट से चैनल को सब्सक्राइब भी कर देना, ठीक है गाइस। तो जल्दी मिलेंगे एक और न्यू वीडियो में, तब तक के लिए thank you and good bye.